हे एवरीवन, मैं हूं सावित्री और आप देख रहे हैं RadhaKi RasoiBysjs। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूं बाज़ार से भी एकदम बढ़िया समोसा की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं मेरे तरीके से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले समोसा के लिए डो लगा लेंगे। तो यहाँ पर टोटल दो कप मैदा लिए हुए हैं और हाफ टी स्पून नमक है, हाफ टी स्पून अजवाइन है, थोड़ा सा हाथों से क्रश करके डालेंगे। तो अजवाइन आप ज़रूर डालें डो में, क्योंकि अजवाइन का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है ऊपर की परत में जो समोसा के। और यहाँ पर तेल डालेंगे मोयन के लिए। तो दो कप मैदा है और एक चौथाई कप रिफाइंड ऑयल है। रिफाइंड ऑयल का ही यहाँ पर इस्तेमाल करें मोयन के लिए। और मेजरमेंट के लिए आप अपने घर की कोई भी कटोरी कप सेट कर लें उसे। अगर कटोरी से ले रहे हैं तो कटोरी से दो कटोरी मैदा लें और एक चौथाई कटोरी उसी कटोरी से तेल लें। और यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका सख्त डो तैयार करेंगे। और फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इसका सॉफ्ट डो नहीं करना है, सख्त ही रहे। जितना सख्त आपका डो रहेगा उतना ऊपर से क्रिस्पी बनेगा आपका वो समोसा। और इसको बहुत ज़्यादा मसल मसल करके गूँथना नहीं है, बस थोड़ा सा इसको जोड़ना है, तो इस चीज़ का ध्यान दें। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि डो अच्छी तरह से सारा मैदा जुड़ चुका है। तो बस इतना ही इकट्ठा कर देंगे इसको, बहुत ज़्यादा मसल कर गूँथना नहीं है। अब यहाँ पर रख करके इसको थोड़ा सा ऊपर से घी वाला हाथ लगा देंगे ताकि ऊपर से सॉफ्ट रहेगा। और इसको ढक कर के लिए 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे। 10 मिनट में ये अच्छे से डो सेट हो जाएगा और सेट होने के बाद अच्छे से और सेट हो जाएगा। तब तक स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो एक यहाँ पैन में डालेंगे दो चम्मच सरसों तेल है। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। और दो टेबल स्पून मूंगफली है। तेल गर्म होने के बाद डाल करके इसको थोड़ा सा फ्राई कर देंगे मूंगफली को। और गैस का फ्लेम यहाँ पर लो है। मूंगफली फ्राई हो जाए थोड़ी देर में तो इसको निकाल लेंगे एक बर्तन में। फिर वापस से इसी तेल में, जो तेल मूंगफली फ्राई किए थे उसी तेल में हाफ टी स्पून जीरा है, साबुत जीरा है, एक चम्मच साबुत धनिया है, इसको थोड़ा सा क्रश करके डाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप देखते होंगे कि मार्केट में जो स्टफिंग होती है समोसा की उसमें धनिया ज़रूर रहता है, तो थोड़ा सा क्रश करके यहाँ पर धनिया आप ज़रूर ऐड करें। और यहाँ पर एक इंच अदरक का टुकड़ा है बारीक कटा हुआ, दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई है और पाँच से छः आलू है, इसको उबाल करके ठंडा कर लिए हैं। अब हाथों से इसको मैश कर देंगे, बहुत ज़्यादा इसको बारीक करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको थोड़ा सा टुकड़े टुकड़े करके बड़े बड़े डाल दें। फ्राई करते टाइम ये अपने आप अच्छी तरह से मैश हो जाएंगे। थोड़ा बहुत रह भी जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि समोसे में थोड़ा बहुत गुटके रहते हैं आलू के।
तो अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे आलू को। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक चौथाई चम्मच हींग भी डाले थे, मैं आपको बताना भूल गई हूँ, तड़के के टाइम ही डाले हैं, तो आप हींग इसमें ज़रूर डालें। दो चम्मच धनिया पाउडर है, कुछ मसाले यहाँ पर ऐड कर देते हैं। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तो तीखा आप अपने हिसाब से रखें क्योंकि हरी मिर्च भी डाले हैं, तो आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हैं। मेरे यहाँ थोड़ा सा तीखा चलता है इसलिए। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच आमचूर पाउडर डाले हैं खट्टे और चटपटे टेस्ट के लिए। एक चम्मच कसूरी मेथी है, तो इसको भी थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे। अब सारे चीज़ को अच्छी तरह से इसमें मिला देंगे और गैस का फ्लेम हाई है। हाई फ्लेम पर मसाले को तीन से चार मिनट के लिए भुनेंगे अच्छे से ताकि इसमें सौंधापन आ जाए। स्वादानुसार नमक और हाफ टी स्पून डालेंगे इसमें गरम मसाला। डाल करके सारे चीज़ को अच्छी तरह से मिला करके, जैसा कि मैं बताई हूँ, चार से पाँच मिनट तक इसको हाई फ्लेम पर भुनें ताकि जो स्टफिंग है इसमें अच्छा सा टेस्ट आए, सौंधापन आए। और फ्रेंड्स मेरी आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। अब यहाँ पर धनिया डालेंगे थोड़ा सा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं कि मसाला एकदम अच्छी तरह से भून करके तैयार हो चुका है। और यहाँ पर जो मूंगफली भून कर रखे थे उसको भी डाल करके मिला देंगे सारे आलू में। मूंगफली का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है इसमें। अगर आप मूंगफली ना डालना चाहें तो यहाँ पे फ्रोज़न मटर हो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब स्टफिंग को रख देते हैं साइड ताकि तब तक ये ठंडा हो जाए। तो ठंडी करके ही इस्तेमाल करना स्टफिंग को, इस चीज़ का ध्यान दें। उसके बाद यहाँ पर आटा भी दस मिनट सेट सॉरी रेस्ट कर लिया है। एक चम्मच यहाँ पर घी डालेंगे और इसको थोड़ा सा बस मसल लेंगे ताकि ये थोड़ा सा और स्मूथ हो जाए। बहुत ज़्यादा नहीं मसलना है, बस इसको थोड़ा सा मिलाना है और बहुत ज़्यादा नहीं। अब इसके छोटे छोटे पेड़े काटेंगे ताकि बेलने में आसानी होगी। तो समोसे का साइज़ अपने हिसाब से आप छोटा बड़ा रख सकते हैं। मैं मीडियम साइज़ का रख रही हूँ, आप चाहें तो बड़ा या छोटा इससे रख सकते हैं। तो इसकी थोड़ी सा एक लोई बनाएंगे, उसके बाद इसको बचा बची की जो लोई है उसको साइड में रख देंगे ताकि वो सूखने ना पाए और इसको बेल देंगे। बहुत ज़्यादा मोटा ना, बहुत ज़्यादा पतला बेलना है फ्रेंड्स। जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा इसको मोटा नहीं रखना है, ना ज़्यादा पतला ही रखना है कि समोसे के ऊपरी की परत वैसे ही रहती है, जिसकी इसकी थिकनेस मैं आपको दिखा रही हूँ। रोटी से थोड़ा सा पतला है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है इसको। तो यहाँ पर बीच से कट कर देंगे और एक पीस लेंगे और इस पर थोड़ा सा ऊपर से पानी लगाएंगे ताकि जो समोसा इसमें फटेगा नहीं तलते टाइम, थोड़ा सा अच्छे से सेट हो जाएगा, सील हो जाएगा। इसलिए तो थोड़ा सा पानी लगा करके इसको कोन जैसे बनाना है और थोड़ा सा ऊपर से प्रेस कर देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए, तलते समय खुले ना इसलिए। तो आप जैसा कि आप देख सकते हैं कि कोन टाइप एकदम बन गया है। अब इसमें स्टफिंग लेंगे एक चम्मच मसाला जो है समोसा वाला। अब ऊपर से भी थोड़ा सा पानी लगा करके इसको दबा करके सेट कर देंगे। उससे पहले थोड़ा सा साइड में जो है प्लेट टाइप बना देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं बाज़ार के समोसे में आप देखे होंगे कि पीछे इसी तरह से रहता है थोड़ा सा। इसको दबा देंगे। बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है फ्रेंड्स समोसा, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। थोड़ी भी दिक्कत नहीं होती है और मार्केट से कई गुना बढ़िया घर पे समोसा बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही सस्ते में भी बन जाता है। और टेस्ट तो पूछिए मत, बाज़ार से कई गुना ज़्यादा रहता है। तो एक समोसा बनकर के तैयार हो गया है। अब दूसरा भी उसी प्रकार से बना लेंगे। आप इस तरीके से एक बार समोसा बनाएंगे तो बहुत आपको पसंद आएगा, यकीन मानिए एक बार ज़रूर बनाइएगा। अगर आप घर पर एक बार बना लेंगे तो बाहर से लाना कभी नहीं चाहेंगे, क्योंकि घर वाला समोसा इतना टेस्टी बनता ही है। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि आप अपने आँखों के सामने बना रहे हैं, घर पे बना रहे हैं। मार्केट में तो कितने दिन का तेल लोग यूज करते हैं जला हुआ। तो इसी प्रकार से सारे समोसे को बनाकर तैयार कर लेंगे। आपके घर में कोई भी छोटी-मोटी पार्टी हो या कोई भी गेस्ट आने वाले हों तो इस तरीके से जल्दी से समोसा बना करके आप खिला सकते हैं उनको, और उनको कभी विश्वास नहीं होगा कि आपने ये घर पर बनाया हुआ है। और समोसे को बना करके अगर आपके घर में कोई पार्टी है, मेहमान हैं या आने वाले हैं तो इसको स्टोर भी कर सकते हैं। एक दिन पहले बना करके इसको रख दीजिए फ्रिज में, एयर टाइट बॉक्स में लेकिन रखिएगा। और उसके बाद जब भी आपके घर में मेहमान आने वाले हों, पाँच मिनट पहले बॉक्स को निकाल लें, यानी समोसे को निकाल लें, उसके बाद फ्राई करें। तो ऐसे और इजी काम हो जाता है। तो इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें।
और यहाँ पर इसी तरीके से सारा समोसा बनकर तैयार कर लेंगे। और जो स्टफिंग है आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं इसमें। और शेप भी इसका दे सकते हैं फ्रेंड्स कि मार्केट से थोड़ा भी कम नहीं है। और इसको अच्छे से सील करेंगे ताकि तलते टाइम खुले ना, मैं पहले भी बता चुकी हूँ। और सारा समोसा ऐसे ही बना करके तैयार कर लिए हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। अब इसको चलते हैं फ्राई करने। तो तेल यहाँ पर बहुत हल्का गर्म होना चाहिए। तेल को लो फ्लेम पर ही गर्म किए हुए हैं, पहले से रख दिए थे। और इसमें देख सकते हैं कि बहुत हल्के हल्के बबल्स आ रहे हैं। तो इस चीज़ का ख़ास ध्यान देना है कि तेल बहुत हल्का गर्म होना चाहिए और एक एक करके समोसा डालेंगे। अगर आप हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे बहुत ज़्यादा गर्म तेल में तो समोसे के ऊपर बबल्स आ जाएंगे और अंदर से पकते भी नहीं हैं सही से, इसलिए आपके समोसे परफेक्ट नहीं बनेंगे, एकदम सॉफ्ट बनेंगे। तो इस चीज़ का ख़ास ध्यान देना है। और इसको एक साइड से पहले पलटेंगे नहीं जब तक दूसरी साइड सेट ना हो जाए। तो इसको एक साइड सेट हो जाए तभी इसकी पलटी करना है। और अलटते पलटते इसको गोल्डन ब्राउन होने तक लो फ्लेम पर फ्राई करना है। बीच में आपको लगे कि थोड़ा सा सेट हो गया है अच्छी तरह से तो लो टू मीडियम थोड़ा सा कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा कलर आने के बाद ही, उससे पहले नहीं करना है इसको। और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि समोसे में थोड़ा भी बबल्स नहीं आया हुआ है। मार्केट का समोसा तो आपने बहुत बार खाया होगा, लेकिन एक बार घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही इजी है बनाना फ्रेंड्स, थोड़ी भी दिक्कत नहीं होती है और झटपट बन जाती है। हमें तो वीडियो शूट करना है तो सारा चीज़ एक ही बार करना पड़ता है। अगर आप घर के लिए बना रहे हैं तो स्टफिंग पहले बना दें, उसके बाद डो बना करके इसको बना सकते हैं। तो ऐसे आपका काम और इजी हो जाएगा। और एक बैच फ्राई हो चुका है और इसका कलर देख सकते हैं। निकालने के बाद थोड़ी देर के बाद इसमें और कलर आता है। कुकिंग प्रोसेस थोड़ी देर तक चलती रहती है, इसलिए इसी स्टेज पर निकाल देंगे। और सेकेंड बैच भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तब तक दूसरा बैच फ्राई हो रहा है जब तक, तब तक इसके लिए एक चटपटी सी चटनी बना लेते हैं। तो एक मुट्ठी धनिया पत्ती है और चार हरी मिर्च है, एक इंच अदरक का टुकड़ा है। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं, जितना तीखा आपको खाना पसंद हो। एक चौथाई चम्मच प्लेन नमक, एक चौथाई चम्मच काला नमक, आधा चम्मच जीरा है, एक चौथाई चम्मच कप सॉरी दही है। थोड़ा सा पानी डाल करके इसको एकदम स्मूथ पीस लेंगे। और फ्रेंड्स इस तरीके से चटनी ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही चटपटी चटनी ये बनती है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, खास करके समोसे और पकौड़ी के साथ। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा।
और सेकेंड बैच यहाँ पर देख सकते हैं कि फ्राई हो रहा है। तब तक चटनी तैयार हो गई है उतने देर में, क्योंकि लो फ्लेम था। सेकेंड बैच भी फ्राई हो चुका है। अब इसको भी निकाल लेते हैं। एक छलनी वाले में निकालेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा निकल जाएगा। तो यहाँ पर सारा समोसा बनकर तैयार हो चुका है। कुछ हरी मिर्च यहाँ पर रख देते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, एकदम मज़ेदार और स्वादिष्ट समोसा बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार। और जैसा कि देख सकते हैं आप कि बहुत ही खस्ता बना हुआ है समोसा ऊपर से और एक भी बबल्स नहीं आए हुए हैं, तो एकदम परफेक्ट बना है। इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपके भी समोसे एकदम परफेक्ट बनेंगे। और एक एक समोसा देखिए कि ऊपर से कोई भी बबल्स नहीं आया हुआ है और बहुत ही खस्ता बना हुआ है। मेरे तोड़ने से ही आपको पता चल रहा होगा कि समोसा कितना खस्ता बना हुआ है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं कई बार कह चुकी, जब तक आप इस समोसे को बनाएंगे नहीं, इसकी वैल्यू नहीं समझेंगे। तो इसके बाद आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।